Students good morning Class 5th Hindi 1st twenty chapter first lecture. बेटा चैप्टर का नाम है चित्रकार और चित्र। चित्र बनाने वाला चित्रकार कहलाता है। चित्रकार किसी चित्र को बनाता है, इसलिए चैप्टर का नाम बेटा रखा गया है चित्रकार और चित्र। इस चैप्टर में ये बताया गया है इस कविता में कि जो काम हमें बुद्धिमान, कोई काम भी हमें बुद्धिमानी से करना चाहिए और सोच विचार कर करना चाहिए। चलिए आगे पढ़ते हैं। चित्रकार सुनसान जगह में बना रहा था चित्र, इतने में भी वहां आ गया यमराज का मित्र। चित्रकार किसी सुनसान जगह में बैठे बैठकर एक चित्र बना रहा था और चित्र ही बनाते बनाते वहां पर यमराज का मित्र बेटा किसको कहा गया है? कोई शेर, जो कि तुरंत हमला कर देता है और पल भर में जीवन समाप्त हो जाता है। तो इतनी देर में एक वहां पर शेर आ जाता है। उसे देखकर चित्रकार के तुरंत उड़ गए होश। कोई बहुत परेशानी आती है तो व्यक्ति बहुत परेशान हो जाता है। अगर मान लीजिए हमें अचानक कहीं सांप दिखाई दे जाए तो हम डर के मारे परेशान हो जाते। ऐसे ही उस चित्रकार को वो शेर दिखाई दे गया, वो डर गया। उसने सोचा चित्र बनाना बेटा तो वो भूल गया और उसको डर लग गया। नदी पहाड़ पेड़ पत्तों का ना रह गया कुछ जोश। अब वो अपने चित्र में नदी पहाड़ पेड़ पौधे बनाना चाहता था, लेकिन जैसे ही उसने उस शेर को देखा वो डर गया। फिर उसको ये नहीं याद रहा कि हमें चित्र में क्या बनाना है। फिर उसको कुछ हिम्मत आई, देख उसे चुपचाप। लेकिन बेटा चित्रकार जो था वो बहुत बुद्धिमान था। उसने धैर्य से काम लिया और उसने हिम्मत दिखाई और चुपचाप खड़ा रहा। बोला, सुंदर चित्र बना दूं, बैठ जाइए आप। उसने शेर से क्या कहा कि मैं तुम्हारा सुंदर चित्र बना रहा हूँ, आप चुपचाप बैठे रहिए। कभी-कभी बेटा क्या होता है कि हम लोग पशु पक्षियों और जानवरों से भी बात कर लेते हैं, वो हमारी बात को समझते हैं। ऐसा ही कुछ उस चित्रकार ने सोचा। उसने उस शेर से कहा कि आप बैठिए, मैं आपका चित्र बना रहा हूँ। उकड़ू मुकड़ू बैठ गया वो सारे अंग बटोर। कौन? शेर। शेर पैर सिकोड़ कर बैठ गया। बड़े ध्यान से लगा देखने चित्रकार की ओर। जैसे कि ना हम लोग अगर फोटो क्लिक होती है तो कैसे पोज बनवाते, ऐसे ही उस शेर के साथ हुआ। शेर ने सोचा कि ये चित्रकार हमारा चित्र बना रहा है, तो वो क्या करता है बेटा, वो चुपचाप बैठकर उस चित्रकार की ओर देखने लगता है। चित्रकार ने कहा, हो गया आगे का तैयार, अब मुंह आप उधर तो करिए जंगल के सरदार। अब वो तो उसको भगाने की कोशिश कर रहा था, उसने, वो बुद्धिमान था तो उसने उस शेर से कहा कि अब इतना आपका पोज बन गया, अब आगे अब इतना ही अब आगे का तैयार, अब आगे और आगे जो पोज बनवाना है आपको, आगे के लिए तैयार हो जाइए। अब आप उधर मुंह घुमाकर बैठ जाइए। बेटा उसने क्या सोचा कि ये उधर मुंह घुमाकर बैठेगा तब तक मैं भाग जाऊंगा। तो अब जंगल के सरदार आप उधर मुंह घुमाकर बैठ जाइए। बैठ गया वो पीठ फिराकर चित्रकार की ओर। वो मुंह घुमाकर वो शेर बैठ जाता है चित्र बनवाने के लिए। चित्रकार चुपके से खिसका जैसे कोई चोर। चित्रकार को तो बेटा अपनी जान बचाने की पड़ी थी, वो तो उसको ऐसी बहला रहा था। तो चित्रकार ने क्या किया, चुपचाप भाग लिया वहां से जैसे कोई चोर भाग रहा हो। बहुत देर तक आंख मूंद कर पीठ घुमाकर शेर बैठे बैठे लगा सोचने इधर हुई क्यों देर। बहुत देर तक वो आंखें बंद किए हुए शेर बैठा रहा। जैसे ही उसने पीठ घुमाकर देखा, उसने सोचा कि ये इतनी देर क्यों लगा रहा है। तो झील किनारे नाव लगी थी, एक लगा था बांस। चित्रकार ने नाव पकड़ ली जी भर के सांस। चित्रकार भाग गया था, उसने नाव के सहारे वहां से निकल गया नाव में बैठकर। जब शेर उसको देखता है तो वो चौंक जाता है। उसने सोचा ये इतनी देर क्यों लगा रहा है चित्र बनाने में। जैसे ही वो शेर देखता है तो वो झील में के किनारे एक नाव लगी हुई थी और उसमें बांस लगा था और चित्रकार उसको चला रहा था। और जैसे झील के किनारे नाव लगी थी, एक लगा था बांस, उसने जब चित्रकार ने देखा तो वो जल्दी से वहां से निकल लिया और उस नाव से पार हो जाता है। अब बेटा आपका ये लेक्चर यहीं तक, अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। आप लोग अपना होमवर्क नोट कीजिए। इस कहानी से बेटा देखिए यही बताया गया है कि हमें बुद्धिमानी से काम लेना चाहिए। ये शब्द बेटा आपने जो फेयर नोटबुक बनाई है उसमें आपको लिखना है और लिखने के साथ साथ बेटा आपको लर्न भी करना है। अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। Thank you class.